स्वागत दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल स्कूप ओफदा डे में तो दोस्तो हम सभी जवान तो हना चाते हैं लेकिन हमें ऐसे फ्रूट्स और वेजीटेबल के बारे में कभी नहीं पता होता जो हमें जवान मनाती हैं तो दोस्तों आज हमारी वीडियो इसी वी शेप होने वाली है कि कौन से फ्रूट्स ऐसे हैं जो हमें जवान मराते हैं तो दोस्तों बने रहे हैं हमारे साथ और देखते हैं स्कूप अब दा डे नमबर एक वाटर क्रेश यान की जल कुम्भी वाटर क्रेश यान की जल कुम्भी में हमें भुर्पूर मातरा में कैल्शियम, कोटेशियम, मेगनीशियम, फोस्फोरोस, विटामिन A, C, K और B1, B2 पाये जाते हैं वाटर क्रेश हमारी इंटरन स्किन की एंटिसेप्टिक की तरह काम करती है दोस्तों और यह हमारी स्किन लाइन्स और जुर्जियों को दूर रखने में भी मदद करती है और हमारी स्किन को उक्सिडाइज करने में काफी ज्यादा मदद भी करती है नमबर दो, रेड बेल पेपर यानि की लाल शिमला मिर्च लाल शिमला मिर्च के अंदर पावरफुल एंटियोक्सिडेंट्स होते हैं जिसे हम कार्टिनोइट्स भी कहते हैं लायल सिम्ला मिर्च में हमें भरपूर मातरा में विटामिन C और एंटियोक्सिडेंट्स मिलते हैं जो हमारी एज को बढ़ाने में भी मदद करते हैं दोस्तों नमबर 3 पपाया यान की पपीता पपाया में हमें बरपूर मात्रा में एंटी ओक्सिडेंट्स, विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं जो हमारी स्किन की लास्टिसीटी और हमारी स्किन को रिंकल्स से भी बचाती है यानि हमें जुर्यों से भी बचाती है आईए देखते हैं डॉक्टर्स भी पापाया खाने को क्यों कहते हैं पापाया में हमें दोस्तों विटामिन A, C, K और E मिलता है और इस इक साथ दोस्तों इसमें हमें कैल्शियम, कोटेशियम, मेगनीशियम, फोसफोरस, विटामिन B भी मिलता है और पपाया एजली डाजेस्ट हो जाता है इसलिए हमारे डॉक्टर्स भी से खाने के लिए कहते हैं दोस्तो नमबर चार ब्लूबेरीज यानि की जामून इसमें हमें पुरपूर मातरा में मिटामिन A और C मिलता है दोस्तो और इसमें powerful antioxidants होते हैं जो हमारे skin को सुरज देवता किर्णों से यानि की sun rays से बचाते हैं और ब्लूबेरीज हमें दोस्तों stress और pollution से भी बचाती है नमबर पाँच प्रोकली यानि की हरी full goby प्रोकली को power out packed food भी का जाता है दोस्तों क्योंकि इसमें बरपूर मातरा में vitamin C और K होता है दोस्तों और इसके अंदर हमें alpha variety of antioxidants मिलते हैं और यहीं हमें बरपूर मातरा में इसमें fiber, lutein, wallet और calcium भी मिलता है और दोस्तों प्रोकली हमारे skin की strength और elasticity के लिए भी best है नमबर 6 spinach यानि की पालक spinach एक super hydrating food है दोस्तों और इसमें हमें बरपूर मातरा में vitamin A, vitamin C, E, K मिलता है यहीं नहीं दोस्तों इसमें हमें magnesium, plant based, hemi iron और lutein भी मिलता है और यहीं नहीं दोस्तों बालक हमारे skin को firm और smooth भी बनाती है और यह हमारे बालों को strong और shiny भी बनाती है नमबर 7, nuts nuts हमारे skin tissue और latin skin moisturizer और हमारे skin को UV rays के damage से भी बचाती है nuts हमारे skin के cell membrane को भी strength देता है और हमें sun burn और हमारे skin के oil को balance करने में भी help करता है नमबर 8, avocado maximum पैदा होने वाला एक नाचपाती जैसा फल दोस्तों एवकोड़ो में हमें high inflammation fighting fatty acids मिलते हैं जो हमारे skin को chicken और komal बनाते हैं एवकेड़ो में हमें ऐसे nutrients मिलते हैं जो हमारे skin को aging होने से बचाते हैं दोस्तों एवकोड़ो में हमें बरपूर मातरा में vitamin K, C, E, A और B मिलते हैं दोस्तों और इसमें बरपूर मातरा में potassium भी होता है दोस्तों और दोस्तों यहीं नहीं इसमें हमें बुरपूर मात्रा विटामिन A मिलता है जो हमारी डेड़ सेल्स को रिपेर भी करता है स्वीट पेटाटो का नारंगी रंग उसमें पाए जाने वाले बीटा केरेटेन एंटी ओक्सिडेंस के कारण होता है जो बाद में विटामिन A में चेंज जाता है और जो हमारी स्किन को elasticity और skin cell को growth देता है और हमें यंग बनाए रखता है स्वीट पेटाटा में हमें विटामिन C और E भी मिलता है दोस्तों जो हमारी स्किन को हारम फूल फ्री रेडिकल से बचाते हैं अनार को सर्दियों में healing fruits के लिए भी जाना जाता है अनार में भरपूर मातरा में हमें vitamin C और antioxidants मिलते हैं दोस्तों अनार हमें inflammation reduce करने और हारम फूल फ्री रेडिकल के damage से भी बचाता है और अनार को slow aging के लिए भी best माना जाता है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो जानस पहले हमारा चैनल scoop of the day को subscribe करना ना भूलिए